माँ भार्ती की सेवा और स्वरक्षा के लिए 2400 घंटे डटे रहने वाले आप सभी विरों को फिर एक वार मेरी तरफ से 130 करोर देश वाश्यों की तरफ से दिपावली की बहुत बहुत बधाई देश की सरहत पर हो आसमान में या समंदर के विस्तार में बर्फिली चोटियां पर हो या गने जंगलों में कि राष्ट रक्षा में जूटे हार बीर बेटे बेटी हमारी सेनाएं बीएस एफ आई टी बीपी कि सी आई एस है हर सुरक्षाबर हमारे पुलीस के जवान हर किसे को मैं आज दिपावली के इस पावन पर्व पर आदर पुर्वक नमन करता हूं आप है तो देश है देश के लोगों की खुशिया है देश के ये त्योहार है मैं आज आपके बीच प्रतेग भारतवासी की शुक कामनाई लेकर आया हूं आपके लिए कोटी कोटी देश वाजियों का प्यार लेकर गया हूं हर वरिष्ट जनका मैं आपके लिए आशिष लेकर गया हूं मैं आज उन वीर माताओं बहनों और बच्चों को दिपावली की हारदिक शुक कामनाई देता हूं उनके त्याग को नमन करता हूं जिनके अपने बेटे हो या बेटी आज त्योहार के दीन पर भी सरहत पर तहनाद हैं बेभी परिवार के सभी लोग भी अविनंदन के अधिकारी हैं एक बार फिर दोनों बुठी बन करके पुरी ताकत से मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की साथ्यों कि मुझे आध है कि प्रदान मंत्री बनने के बाद पहली बार कि 2014 में दिपावली के परव पर मैं सियाचीन चला गया था कि जवानों के साथ दिवाली मनाने के लिए तो बहुत लोगों को तुना अश्चर हुआ है कि हर के दिन यह क्या प्रदान मंत्री कर रहा है कि लेकिन अब तो आप भी मेरे भाव जानते हैं अगर दिवाली के परव पर अपनों के बीच ही तो जाऊंगा कि अपनों से दूरतार हुँगा और इसलिए आज भी दिपावली के पर आप पके बीच में आया हुए अपनों के बीच में अब भले बर्फिली पहड़ी अपन रहें या फिर रिगिस्तान में है मेरी दिवाली तो आपके बीच आकर ही पूरी होती है आपके चहरों की रोनक देखता हूं आपके चहरे की मेरी खुशियां देखता हूं तो मुझे भी अनेग गुणा खुशी हो जाती है मेरी खुशी बढ़ जाती है इसी खुशी के लिए देश वास्यों के वुलास को आप तक पहुंचाने के लिए आज मैं फिर एक बार इस रिगिस्तान में आपके बीच मैं आया हूं और एक बात आपके लिए मैं जो हार का बीन है तो थड़ी सी मिठाई भी लेके आया हूं लेकिन यह हैं सिरफ देश का प्रधान मंत्री मिठाई लेके नहीं आया है यह मेरी नहीं यह सभी देश वांचों के प्रेम और अपने पनका स्वाद भी उसके साथ लेकर आया हूं इन मिठाईयों में आप देश की हर मां के हाथ की मिठास अनुहव कर सकते हैं इस मिठाई में आप हर भाई बहन और पीता के आशिरवात को मैसूस कर सकते हैं और इसलिए मैं आपके बीच अकेला नहीं आता मैं अपने साथ देश का आपके प्रति प्रेम आपके प्रति स्ने और आपके लिए आशिरवाद भी साथ लेकर के आता हूं और साथियों आज यहां लोंगे वाला की एक्सपोस पर तो देश भर की नजरे भी आप पर हैं मा भारती के लाड़नों मेरी बेटियां मेरे देश की गवड़ों देने वाली बेटियां जो मेरे साब में बैटी हैं कुण पर देश की लज़र है मुझे लगता है कि देश की सरहत पर अगर किसी एक पोस्ट का नाम देश के सबसे जादा लोगों को याद होगा अने पिडियों को याद होगा तो पोस्ट का नाम है लोंगे वाला पोस्त हर किसी की जुबापर है एक ऐसी पोस्त जहां गर्मियों में तापमान पचास डिगरी को छूता है तो सर्दियों में सुन्य से नीचे चला जाता है और मैं जुन में ये बालू जिस प्रकार से आती हैं एक दूसरे का चहरा भी नहीं देख पाते हैं इस पोस्त पर आपके साथियों ने शौरिय की एक ऐसी गाता लिख दी है जो आज भी हर भारतिय के दिल को जोस से भर देती है लोंगे वाला का नाम लेते ही रुदय की गहराई से मन मंदिर से यही प्रगड होता है जो वोले सोने हाल सत्स्रिय का यह जयकारा कानों में गुंजने लगता है साथियों जब भी सैन्य कुसलता के इतिहास के बारे में लिखा पड़ा जाएगा जब सैन्य प्राख्रम की चर्चा होगी तो बैटल अफ लॉंगे वाला को जरूर याद किया जाएगा यह वो समय था जब पाकिस्तान की सेना बंगला देश के निर्देश नागरिकों पर इत्याचार कर रही थी जुल्म कल रही थी नरस सवहर कर रही थी बहें बेटियों पर अममानिवी यह वह अगा पाकिस्तान की सेना के लोग कर रहे थे इन हरकतों से पाकिस्तान का गुरनित चहरा दो जागर हो रहा था भयांग का रूप दुनिया के सामने पाकिस्तान का प्रगट हो रहा था इन सबसे दुनिया का ध्यान हटाने के लिए पाकिस्तान ने हमारे देश की पस्चिमी सिमाओं पर मोर्चा खोल दिया पाकिस्तान को लगता था कि भारत की पस्चिम सिमाओं पर मोर्चा खोल दूँगा दुनिया में भारत ने यह कर दिया भारत के वह कर दिया करके रोता रहूंगा और बंगला देश के सारे पाप उनके छिप जाएंगे लेकिन हमारे सैनिकों ने जो मुह तोड़ जवाब दिया पाकिस्तान को लेने के देने पड़ गए साथियों यहां इस पोस्ट पर दिखाएगे पराक्रम की गुंच इस गुंच ने दुश्मन का होसला तोड़ दिया था उसको क्या पता था कि हां उसका सामना मा भारती के शक्तिशाली बेटे बेटियों से होने वारा है मेजर कुल्दिप्सी चांदपुरी के नेत्रुतों में भारतीय वीरों ने टेंकों से लेश दुश्मन के शाइनिकों को धूल चक्रादी उनके मनसुभां को नेस नाबूत कर दिया कभी कभी मुझे लगता है कि कुल्दिप जी के माता पिता ने में उनका नाम को कुल्दिप भले रखा था उनको लगा होगा यह कुल्दिप्सी ने अपने पराक्रम से उसनां को ऐसे सार्थक कर दिया ऐसे सार्थक कर दिया कि बेशरप कुल दिप नहीं वे राष्ट दीप बन गए राष्ट दीप बन गए कि साथियों कि लोगे वाला का वाइतियां से युद्ध भारतिय सैन्य बलके शार्यकार प्रतीक तो है ही थल सेना, बियसे और वायू सेना के अद्बूत कोर्डिनेशन का भी प्रतीक है इस लड़ाई ने दिखाया है कि भारत की संगटीत सैन्य सक्ति के सामने चाहे कोई भी आ जाएं वो किसी भी सुरत में टीक नहीं पाएगा अब जब सन 71 में हुए युद्ध के लंगे वादा में हुई लड़ाई के पचांस वर्ष होने जा रहे हैं कुछी सब्ता में हम इसके पचांस वर्ष इस गवर्वपूर्ण स्वारने पुरुष्ट को हम बनाने वाले हैं और इसलिए आज मेरा मन यहां आने को कर गया है तो पुरा देश अपने उन वीरों की विजय गाताय सुनकर वो गवर्वानवित होगा उसका होसला बलंद होगा नई पीडियां और आने वाली पीडियां इस प्राक्रम के साथ प्रेनना भी लेने के लिए यह आउसर उनके जीवन का एक भावत बड़ा महत्वपुण बनने वाला है ऐसे ही वीर सपुतों के लिए ऐसे ही वीर सपुतों के लिए राजस्तान की भूमी के यह कभी नारायन सी भाटी ने लिखा है और यही की बोलचाल की भाषा में लिखा है उन्होंने लिखा है इन जैसे घर इन जैसे गगन इन जैसे घर इन जैसे गगन इन जैसे सह इतिहास इन जैसी सह पीडियां पाची त्रणे प्रकाश यानि अपने वीर सपुतों के बलिदानों पर ये धर्टी गर्व करती हैं आसमान गर्व करता है और संपुर्ण इतिहास गर्व करता है जब जब सूर्य का प्रकाश इस धर्ति पर अंतिकार को भगाने के लिए अवतरिद होगा आने वाली पीडिया इस बलिदान पर गर्व करती रहेगी साथियों हिमालय की बुलंदिया हो रेगिस्तान में बालू की धेर हो गने जंगल हो या फिर समंदर की गहराई हो हर चुनोती पर हमेशा आपकी वीरता आपकी वीरता हर चुनोती पर भारी पड़ी है आप में से अनेट साथी अगर आज यहां रेगिस्तान में डेटे हैं तो आपको हिमालय की उंचाईयों का भी अनुभव है स्थिती परिस्थिती कोई भी हो आपका पराक्रम आपका शोर्य और तुल्निय है इसी का असर है कि आज दुश्मन भी यह एसास है कि भारत के जावाजों की कोई बराबरी नहीं है आपके इसी सोर्य को नमन करते हुए आज भारत के 130 करोर देश्वासी आपके साथ मजबूती से खड़े हैं आज हर भारत वासी को अपने साहिनिकों की ताकत और शोर्य पर गर्व है उन्हें आपकी अजेता पर आपके अप पराजेता पर गर्व है दुनिया की कोई भी ताकत हमारे वीर जमानों को देश की सीमा की सुरक्षा करने से न रोख सकता है न अब तोग भी सकता है साथियों दुनिया का इतिहास हमें ये बताता है कि केवल वही राष्ट सुरक्षित रहे हैं वही राष्ट आगे बड़े हैं जिनके भीतर आकरांताओं का मुकाबला करने की शमता थे अगर आज का दर्श्य देखें बले ही इंटरनेशनल कोपरिशन कीतना ही आगे क्यों न आ गया हो समीकरां कितने ही बदल क्यों न गये हो लेकिन हम कभी नहीं भूल सकते कि सतरता ही सुरक्षा की राह है सजगता ही सुख चेन का संबल है सामर्त ही विजय का विश्वास है सक्षमता से ही शांती का पुरश्कार है भारत आज सुरक्षीत है क्योंकि भारत के पास अपनी सुरक्षा करने की शक्ती है भारत के पास आप जैसे वीर बेटे बेटियां है साथ क्यों जब भी जरुवत पड़ी है भारत ने दुनिया को दिखाया है कि उसके पास ताकत भी है और सही जवाब देने की राजनीतिक इच्छाशक्ती भी है हमारी सैन्य ताकत उसने आज हमारे नेगोसियेटिंग पावर को भी अनेग गुणा बढ़ा दिया है उनके परार्म से बढ़ा है उनकी संक्रपशक्ती से बढ़ा है आज भारत आतंकियों को आतंके आखाओं को घर में गुश करके मारता है आज दुनिया ये जान रही है समझ रही है कि ये देश अपने हित से कीसी भी कीमत पर रत्ती भर भी समझोता करने वाला नहीं है भारत का ये रुत्वा ये कद आपकी शक्ति और आपके पराक्रम के कारण ही है आपने देश को सुरक्षित किया हुआ है इसलिए आज भारत वैश्विक मंचो पर प्रखर्ता के साथ अपनी बात रखता है साथियों आज पूरा विश्व विस्तारवादी ताकतों से परेशान है विस्तारवाद एक तरह से मानसिक विकृती है और अठारवी शतावदी की सोच को दशाता है इस सोच के खिलाब भी भारत प्रखर आवाज बढ़ रहा है साथियों आज भारत बहुत तेजी के साथ अपने डिफेंस सेक्टर को आत्म निर्भर बनाने की तरफ बहुत तेजी से कदम उठा रहा है आगे बढ़ रहा है हाली में हमारी सेनावने नेड़े लिया है कि वो सो से जादा अलगलग प्रकार की जो आवश्यक्ता हैं खास के हथ्यार और साजों सामान उसको अब विदेशों से नहीं लेंगे भारत में उत्पाद की हुई चीजें ही लेंगे यहीं का उत्पाद और उसके लिए जो आवश्यक्ता करेंगे यह निर्णे छोटा नहीं है इसके लिए सीने में बहुत बड़ा दम लगता है अपने जवानों पर विश्वास लगता है मैं आज इस मौके पर और त्याग और तपस्या की इस महत्वपुन भूमी से मैं अपनी सेनाओं को उनके इस महत्वपुन फैसले के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं कि निर्णे छोटा नहीं मैं जानता हूं कि फैसला सेना ने लिया आत्मंदिर भर भारत का बहुत बढ़ा हूसला बढ़ाने वाला ने लिया लेकिन सेना के इस फैसले से देश्वासियों में भी 130 करोर देश्वासियों में एंसाम मैसेज चला गया सब दूर चला गया और वो मैसेज क्या गया लोकल के लिए वोकल होने का सेना के एक निड़े ने 130 करोड देश्वासियों को लोकल के लिए वोकल होने की प्रेणा दी मैं आज देश के नवजवानों से देश की सेनाओं से सुरक्षा बलों से परामेडिकल फोर्सिस से एक के बाद एक इस प्रकार निड़ों के अनुकुल भारत में भी मेरे देश के वा ऐसी ऐसी चीज़ों का निर्मान करेंगे एसी ऐसी चीज़ें बना करके लाएंगे हमारे सेना के जवानों की हमारे सुरक्षा बलों के जवानों की ताकत भी बढ़ेगी हाल के दिनों में अनेक स्टार्ट अप्स सेनाओं की जरुरतों को पूरा करने के लिए आगे आए हैं कि डिफेंस सक्टर में नव जवानों के नए स्टार्ट अप्स देश को आत्म देरफरता के मामले में और तेजी से आगे ले जाएंगे साथियों रक्षाक शेत्र में आत्म निर्भर भारत देश के बढ़ते हुई सामर्थ का लक्ष है सरहद पर शांदी आज भारत की रणदीती साफ है भारत की रणदीती स्पस्थ है आज का भारत समझने और समझाने की नीती पर विश्वास करता है समझने की भी और समझाने की लेकिन अगर लेकिन अगर हमें आज माने की कोशिश की फिर तो जवाब विवतना ही प्रचंड मिलेगा साथियों देश की अखंडता देश वांच्यों की एक्तापन निर्फर करती है शांती एक्ता सद्वावना देश के भीतर देश की अखंडता को उर्जा देती है सीमा की सुरक्षा सुरक्षा बलों की शक्त के साथ जुड़ी है सीमा पर हमारे जाबाजों का हसला बुलंद रहे उनका मनोबल आसमान से भी उचा रहे इसलिए उनकी हर आवशक्ता हर जरुरत आज देश की सर्वोच्य प्राफिक्ताव में है उनके परिवार की देखभाल ये देश का दाईत्व है बीते समय में सैनीकों के बच्चों की शिक्षा और रोजगार को लेकर भी अनेक फैसले लिए गए है पिछले वर्ष जब मैंने दूसरी बार शपत ली थी मेरा पहला फैसला ही शहीदों के बच्चों की शिक्षा से जुड़ा हुआ इसके तहत नेशनल डिफेंस फंड के अंतरगत मिलने वाली स्कॉलर्शिप को बढ़ाया गया है साथियों सुविधा के साथ साथ वीरों के सनमान के लिए भी देश में अभुत्रूबर प्रयास चल रहे हैं नेशनल वार मेमोरियल राष्ट्रिय समर समारक या फिर नेशनल पुलिस मेमोरियल हो यह दोनों समारक देश के सावर्य के सरवोच प्रतिक मनकर देश वाथियों को हमारी नई पीड़ी को प्रेरित कर रहे हैं साथियों मुश्किल चुनावतियों के बीश आपका व्यहवार आपका टीमवर्क देश को हर मोर्चे पर इसी जजबे के साथ लड़ने की सीख देता है आज देश इसी भावना से कोरोना जैसे महामारी के खिलाब भी जंग लड़ रहा है देश के हजारों डॉक्टर्स दर्सीच हेलपर्स और सपोर्ट स्टाफ दिन रात बिना रुके बिना थके काम कर रहे हैं देश वासी भी इस जंग को फ्रंट लाइन वोरियर्यस की तरह लड़ रहे हैं इतने महेनों से हमारे देश वासी पूरे अनुशासन का पालन कर रहे moje मार्ज्यासी साथानियों का पालन कर रहे और अपने और अपनों के जीवन की भी रक्षा कर रहे लेकिन हमें ये भी ऐसास है कि अगर हमें मास पहनने में ही इतनी तकलिव होती है तो आपके लिए ये सुरक्षा जैकेट्स नजाने आपके शरी पर कितनी चीज़ें आपको लाद दे पड़ते हैं कि इतना सब कुछ पहना कि इतना कठीर होता होगा कि आपके इस्त्याग से देश अनुसाशन भी सीख रहा है और सेवा धर्म का पानन भी कर रहा है साथियों कि सीमा पर रहकर आप जो त्याग करते हैं तपस्या करते हैं वो देश में एक विश्वास का वाथावन बनाता है हर हिंदुस्तानी के अंदर एक नया कॉंफरेंस लेवल लाता है यह विश्वास होता है कि मिलकर बड़ी से बड़ी चुनोती का मुकाबला किया जा सकता है आप से मिली इसी प्रेणा से देश महामारी के इस कठीन समय में अपने हर नागरिक के जीवन की रक्षा में जुटा हुआ है इतने महिनों से देश अपने 80 करोड से ज्यादा नागरिकों के भोजन की व्यवस्था कर रहा है लेकिन इसके साथ ही देश अर्थ व्यवस्था को फिर से एकमार गटी नेने का भी पूरे होंसले से प्रयास कर रहा है देश वांचों के इसी होंसले का प्रणाम है कि आज कई सेक्टस में फिर से रेकॉर्ड रिकवरी और ग्रोथ दिख रहा है यह अलग अलग प्रणार की सब लडाईयां यह सब सफलता है इनका स्रे सीमा पर डटे हमारे जवानों को जाता है आपको जाता है साथियों हर बार हरत्यों हर में जब भी मैं आपके बीच आता हूं जितना समय आप सब के बीच बिताता हूं जीतना आपके सुख जुख मैं सामीर होता हूं राष्ट्र रक्षा का राष्ट्र सेवा का मेरा संकल्प उतना ही मजबूत होता है मैं आपको फिर आस्वस्त करता हूं कि आपकी आप निश्चिंध होकर अपने कर्तवेपत पर डटे रहें प्रतेग देश्वासी आपके साथ है हाँ आज के दिन मैं आपसे एक मित्र के रुप में एक साथी के रुप में तीन बातों का अग्रह करूंगा और मुझे विश्वास है कि मेरा याग्रह आपके लिए भी होसरताय संक्र्व बन जाए पहला कुछ न कुछ नया इनोवेट करने की आदत को नई तरीके से करने की आदत नए चीज खोच करके करने की आदत इसको जिंदगी का हिस्सा बनाई यह हैं आप मैंने देखा है कि इस प्रकार की जिंदगी जुगा बुजारने वाले हमारे जवानों की क्रिएटिविटी है देश के लिए बहुत कुछ नई चीज ला सकते है अब थोड़ा साध्यान दीजिए कुछ न कुछ इनोवेट करने का हो देखिए हमारे सुरक्षाबलों को क्योंकि आप अनुगव के आधार पर इनोवेट करते हैं रोज मराप से जीस प्रकार से जूचते हैं उसमें से निकालते हैं बहुत बड़ा राब दूता हैं दूसर को और योग को अपने जीवन का हिस्सा बनाए रखिए और तीसरा है हम सब की अपनी अपनी मात्रु भाषा है हम में से बहुत लोग हिंदी बोलते भी हैं हम मैंसे कुछ लोग अंग्रेजी भी बोलते हैं इन सबसे तो हमारा स्वाबावी गिनाता रहता हैं लेकिन जब ऐस सामोई जीवन होता है एक मेरे सामने लगू भाषा बैठा हुआ है देश के हर कौने के नौजवान बैठे उए अलग-लग मात्रू भाषा के नौजवान बैठे हुए है तो हम मैं आप से ऊड़र Dollar करता हूं कि मात्रू बाषा जानते हैं आप अपने किसी एक साथी के पास से भारत की कोई एक और भाषा कि आप जरूर आत्मसाथ कीजिए सीखिए आप देखना वह आपके बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी आप जुरूर देखेंगे बातें आप में एक नई उर्जा का संचार करेगी साथियों जब तक आप है आपका यह होसला है आपकी यह त्याग और तपस्या है एक सो तीख करोड भरतवास्यों का आत्मिश्वास कोई नहीं दिखा पाएगा जब तक आप हैं तब तक देश की दिवाली इसी तरह रोशन होती रहेगी लोंगे वाला की इस पराक्रमी भूमी से भीरता और साहच की भूमी से त्याग और तपस्या की भूमी से मैं फिर एक बार आप सबको भी और देश देश्वास्यों को भी दिपावली की अनेख अनेख शुब कामनाई देता हूं मेरे साथ क्रीट ताकट के साथ दोनों उठ्ट्टि पर करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की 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 भारत भारत धन्यवार एंटेंडी वीडियो नच्चिंदा आइते वो लाइक वेस कोंदी लेधंटे वो कॉमेंट चेहेंडी एपडिक अपडु माँ वीडियो स्चूडालांटे सब्सक्राइब चेसकोंदी